देखिए 26 नंबर में आपसे पूछा गया है एक बटे बारह की पावर माइनस चार, एक बटे बारह की पावर माइनस पाँच, कॉमा एक बटे बारह की पावर माइनस बारह, ये पूछा गया है एलसीएम क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो बटे में लिखा हुआ है ना इसको ऊपर ले जाएंगे, यानी पावर को हम पहले प्लस में कन्वर्ट कर लेंगे, यानी ये बारह की पावर चार हो जाएगा, ये बारह की पावर कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, यहाँ पर बारह की पावर बारह हो जाएगा और ये हमारा हो जाएगा बारह की पावर पंद्रह। इतना तो आप कर ही सकते हैं, ठीक है ना। ये बटे में लिखा है तो इसकी पावर ऊपर जाएगी तो किस में हो जाएगी, बारह की पावर सब पॉजिटिव में हो जाएंगे। अब इसी का हमें एलसीएम पूछा गया है तो आप एलसीएम नहीं बता पाएंगे। सबसे बड़ा पावर देखिए बारह की पावर पंद्रह है ना, यही एक ऐसा नंबर आएगा ना, ये इसको भी डिवाइड कर लेगा, इसको भी कर लेगा, इसको भी कर लेगा। तो मतलब यहाँ पर जो राइट आंसर आपका होगा बारह के पावर पंद्रह नहीं लिखा है तो इसको फिर बटे में ले जाओगे तो इस तरीके से फिर लिख सकते हैं। जब बटे में ले जाएंगे तो माइनस में फिर लिख सकते हैं। इसका मतलब विकल्प नंबर कौन सही होगा, चौथा नंबर। जिनका भी चौथा आ रहा है बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, चौथा नंबर बिल्कुल राइट आंसर आ रहा है। चलिए यहाँ पर बताइए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का राइट आंसर क्या होगा। लिखा हुआ है एक वर्ग का क्षेत्रफल चौदह चौवालीस वर्ग मीटर है, एक आयत की चौड़ाई वर्ग की भुजा की एक बट्टा चार है और आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से तिगुनी है। वर्ग और आयत के क्षेत्रफल के <clears throat> बीच का अंतर पूछा गया है। देखिए बहुत ही सिंपल सवाल है, देखिए कैसे लगाएंगे सत्ताईस नंबर, ध्यान से देखिए, क्योंकि यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, लिखा हुआ है वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल हमें दिया गया है, यहाँ पर चौदह सौ चवालीस दिया गया है, वर्ग की भुजा निकाल लेते हैं। तो चौदह सौ छियालीस यानी किस संख्या का वर्ग होता है, तो आप कहेंगे इसका वर्गमूल निकालेंगे तो आपका आ जाएगा अड़तीस, यानी अड़तीस का वर्गमूल, अड़तीस का स्क्वायर आपका होता है चौदह चवालीस, चौदह चवालीस का वर्गमूल आपका अड़तीस होता है, ठीक है ना। हमें वर्ग की भुजा पता चल गई है। प्रश्न में क्या बोला है कि जो चौड़ाई है भुजा की एक चौथाई है, इसका मतलब जो चौड़ाई है भुजा का चौथाई है, तो अड़तीस का, अड़तीस का देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, अड़तीस का एक चौथाई करना है, तो एक चौथाई करेंगे तो आपका आ जाएगा नौ दशमलव पाँच, कितना आ जाएगा नौ दशमलव पाँच, चार नहीं है छत्तीस, चार पंचे बीस, है ना। चौड़ाई हमको पता चल गई, लेकिन लंबाई बोला है क्वेश्चन में, जो लंबाई है वो चौड़ाई का, चौड़ाई का तीन गुना है, इसका मतलब नाइन पॉइंट जो फाइव आया है इसमें तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आप कहेंगे इसकी जो लंबाई है आ जाएगी ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव मीटर। यहाँ तक क्लियर हो गया। देखिए पहले क्षेत्रफल से भुजा निकालेंगे, चौड़ाई क्वेश्चन में बोला है कि इसका एक बटा चौथाई है, अड़तीस का एक बटा चौथाई साढ़े नौ होता है, लंबाई जो है चौड़ाई का तीन गुना है, बस हमने कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, लंबाई चौड़ाई तुमको पता चली गया, ये चौड़ाई है और आपकी लंबाई है। तो प्रश्न में पूछा क्या गया, लंबाई चौड़ाई हमको पता चल गया। अब निकाल लेते हैं आयत का क्षेत्रफल, है ना। आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, सभी को पता है। तो आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे तो कितना आपका आ जाएगा, यहाँ पर आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे, आयत का क्षेत्रफल तो देखिए साढ़े अट्ठाईस साढ़े नौ को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा दो सौ सत्तर, कितना आ जाएगा दो सौ सत्तर दशमलव सात पाँच, ठीक है ना। ये मल्टीप्लाई कर लेंगे तो आपका इतना ही आएगा, दो सौ सत्तर दशमलव सात पाँच आ गया मीटर स्क्वायर मान लेते हैं, ये आपका एरिया आ गया वर्ग का।
आयत का। अब बोला गया क्या है कि वर्ग और आयत, अब देखिए वर्ग का तो भुजा हमें पता ही था अड़तीस है, अब इसका स्क्वायर करेंगे तो अड़तीस का क्षेत्रफल तो क्वेश्चन में वर्ग का दिया ही है ना, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो चौदह सौ चवालीस तो आपको क्वेश्चन में दिया ही था, ठीक है ना, चौदह चवालीस दिया ही था, और यहाँ पर आपको दो सत्तर जो हमने आयत का निकाला है ना, इसी को माइनस कर लेंगे तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। माइनस करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पर आपका आ जाएगा ग्यारह सौ तिहत्तर दशमलव दो पाँच, यानी विकल्प नंबर जाएगा चौथे नंबर के साथ, ठीक है ना। सवाल की देखिए लैंग्वेज समझ गए ना तो फिर सवाल आपका लग जाएगा। यहाँ पर देखिए 28 नंबर आपसे पूछा गया है, रितेश एक कंप्यूटर तथा एक मोबाइल समान कीमत के रुपए में बेचता है। देखो कितना रुपए दे रखा है, इतना बड़ा, आधे लोग तो ये वैल्यू देख के घबरा जाए, है ना। यदि कंप्यूटर पर लिखा हुआ है रितेश को पच्चीस पच्चीस परसेंट लाभ होता है तथा मोबाइल पर बीस परसेंट की हानि होती है तो संपूर्ण लाभ हानि पूछा गया है। देखो पहले तो इसको भूल जाओ, ये इसको मान लो ये लिखा ही नहीं है, इसको आप बिल्कुल दिमाग से हटा दीजिए। रितेश एक कंप्यूटर एक मोबाइल की बात हो रही है, ये वैल्यू देख के घबराइए मत, इसको भूल जाइए, लिखा ही नहीं है। बस इतना याद रखिए कि समान कीमत पर बेचता है। देखो अब कंप्यूटर पर बोला है रितेश को 25 परसेंट का लाभ होता है तो 25 परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है? हमने कहा 25 परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, आपने कहा एक बटा चार होती है, तो लाभ होता है, इसका मतलब ये चार वाली वैल्यू इसमें जोड़ देते हैं, यानी पाँच बटा चार आ गया, ठीक है ना, पाँच बटा चार आ गया। ये आपका हमेशा सीपी रहता है और ये हमेशा आपका क्या हो जाएगा, एसपी हो जाएगा। ये पहली कंडीशन हो गई। दूसरी कंडीशन में ध्यान दीजिएगा दोस्तों, दूसरी कंडीशन में देखिए क्या लिखा हुआ है, बीस परसेंट की हानि, तो बीस परसेंट की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है आप कहेंगे एक बटा पाँच होती है, हमने कहा बिल्कुल सही है। अब इसका मतलब यहाँ पर पाँच वाली चीज़ हमारी एक कम हो जाएगी ना, हानि हो रही तो चार बटे पाँच आ जाएगा, तो ये भी हमारा सीपी होगा और ये भी हमारा एसपी होगा। क्वेश्चन में चिल्ला चिल्ला के बोला था कि समान कीमत पर ये समान कहाँ है, यहाँ तो एसपी पाँच आ रहा है, यहाँ एसपी चार आ रहा है, इनको बराबर कर लेते हैं तो बराबर कर लीजिए। यहाँ पर आप ऐसा करिए, पाँच चार कैल्शियम कितना होता है, ऐसा करिए पाँच से मल्टीप्लाई यहाँ कर दीजिए और चार से यहाँ कर दीजिए, है ना, तो बैलेंस बराबर हो जाएगा। तो चार का हमें नीचे भी करना होगा, पाँच का हमें नीचे भी करना होगा, है ना। अब इसको देखिए फिर से लिखिए, चार पंचे बीस, चार चौको सोलह, और यहाँ पे हमारा कितना आएगा, यहाँ पर पाँच चौको बीस, पचपन पच्चीस, है ना। अब देखिए, अब ध्यान से देखिए, ये जो पहली लाभ के कह रहा था, दूसरा हानि। अब देखिए दोनों के विक्रय मूल्य बराबर हो गए कि नहीं हो गए। टोटल देखिए सीपी कितना है, सोलह पच्चीस जोड़ेंगे आप कहेंगे इकतालीस, यानी इसको हम लिख सकते हैं चालीस बटे इकतालीस। अब आप ही बताइए, ये आपका सीपी है या आपका एसपी है। इकतालीस की चीज़ को चालीस में बेचोगे तो क्या कभी लाभ होगा? नहीं होगा, एक रुपए की हानि होगा, बटे में आएगा इकतालीस इंटू हंड्रेड, परसेंटेज पूछा गया है। हाँ, हानि आएगा दोस्तों, हानि। अब इसको आप नहीं सॉल्व कर पाएंगे, बताइए, ये तो बच्चों वाला सवाल हो गया, आप सॉल्व कर लेंगे तो 2.43% की हानि आएगा, बस विकल्प नंबर पहला वाला चला जाएगा। सिंपल सवाल था। आगे हम बढ़ते हैं, देखिए उनतीस नंबर बेहतरीन सवाल है, जवाब दीजिए इसका आंसर क्या होगा। माध्यिका पूछा गया, जिसको अंग्रेजी में मीडियन कहते हैं, याद रखिएगा, है ना। तो माध्यिका में हमने कई बार बताया, चिल्ला चिल्ला के बताया, ये तो आरोही क्रम में लिखिए तो अवरोही क्रम में लिखिए, है ना।
तो इसको कैसे लिखोगे? आरोही में लिखेंगे अवरोही में लिखेंगे। चलो अवरोही में लिख लेते हैं। अवरोही का मतलब होता है घटते क्रम में, पहले सबसे बड़ा नंबर लिखते हैं, तो सबसे बड़ा तो आपका आ जाएगा ए प्लस फाइव आ जाएगा। इसके बाद इससे छोटा नंबर कौन आएगा? इसके बाद छोटा नंबर एक बार ए प्लस फोर हो जाएगा, है ना। फिर इससे कम कौन सा आएगा? तो इससे कम कहेंगे आप A plus zero point five आ जाएगा, है ना। सीधी सी बात है, ए प्लस जीरो पॉइंट। इसके बाद आपका कौन सा छोटा आएगा? तो आप कहेंगे A minus zero point five आएगा। हमने कहा बिल्कुल सही है। इस तरीके से देखिए आपको अरेंज करना है, बस अरेंज कर लिए ना तो समझ लीजिए कि सवाल आपका लग गया। ए माइनस टू आ जाएगा, इसके बाद आपका आ जाएगा A minus two point five आ जाएगा, ठीक है ना। ये सब आपको लिखना पड़ेगा। फिर इसके बाद आपका आएगा ए माइनस थ्री आ जाएगा, फिर इसके बाद आपका आएगा A minus three point five आ जाएगा, साढ़े तीन, A A minus three point five आ जाएगा। और है अब नहीं है। टोटल पद कितने हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ है ना, तीन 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 छः दो आठ है, ठीक है। तो आठ में देखिए पहला दूसरा और तीसरा हटाते हैं इधर से, पहला दूसरा तीसरा, है ना। तो यहाँ पर हमारे ये बचे, मतलब कौन कौन से नंबर बचे हुए हैं? A minus zero point five, A minus two, इन्हीं को दोनों को जोड़िए तो आप जोड़ेंगे तो टू ए आएगा, है ना। तो टू ए माइनस यहाँ पर जोड़ेगा जीरो पॉइंट फाइव और माइनस टू, तो आप कहेंगे माइनस का टू पॉइंट फाइव आएगा, बिल्कुल सही है। और इसमें आप कहेंगे दो से भाग कर दीजिए, बस आपका आंसर निकल आया। लेकिन आंसर निकल आया है ना। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए। और कुछ दिया है क्या क्वेश्चन में? बस माध्यिका ये पूछा है, तो यहाँ पर आंसर कुछ अजीब गरीब आएगा क्या? चलो देख लेते हैं। इसमें दो का भाग और दे दो तो ए आएगा माइनस यहाँ पर टू पॉइंट फाइव, यानी ये तो minus one point two five आ रहा है, है ना, ढाई का आधा सवा एक होता है, है ना। तो A minus one point two five कहीं लिखा हुआ है, देखो बहुत मतलब इस तरीके से वैल्यू लिख के कन्फ्यूजन भरा प्रश्न था, बाकी सिंपल था, ठीक है ना। तो बस यही दिक्कत आपको कहाँ होगी ना, ये आरोही आरोही क्रम में लिखने में, ये अगर लिख लिया तो फिर सवाल आपका लग गया। देखो एक और सवाल हमारे पास आ गया है, मिश्रण का सवाल आ गया है। 25 लीटर नमक के घोल में नमक की मात्रा 6% है, तदनुसार उस घोल में कितना पानी और मिला दिया जाता है कि नमक की मात्रा 5% हो जाती है। बहुत ही सिंपल तरीके से इसको लगाते हैं, इसमें ऐसे प्रश्नों को आपको दिमाग ही नहीं लगाना। जवाब दीजिए, 30 नंबर का राइट आंसर क्या होगा। देखिए टोटल मिश्रण तो पता है 25 लीटर का है, कोई दिक्कत नहीं। इसमें बोला है ना कि 6% नमक है, तो 25 का 6% कितना होता है पहले आप बताइए। 25 का 6% कितना होता है, तो आप कहेंगे 25 का 6% दो तिरिक छः यानी डेढ़ होता है, डेढ़ होता है ना। इसका मतलब 1.5 आपका इसमें क्या है, नमक है, और टोटल क्वांटिटी तो आपकी 25 लीटर की थी। अब इसमें बोला कितना पानी मिला दें, एक्स मिला देते हैं घोल में, और यही वैल्यू दिया गया 5% हो जाती है, यानी पाँच बटा सौ। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, बीस, अब बीस गुणे पंद्रह करेंगे तो आप कहेंगे यहाँ पर तीस आ जाएगा, अब बराबर आपका आ जाएगा पच्चीस अब प्लस एक्स, है ना। इसको घटा लेंगे, एक्स बराबर पाँच लीटर। देखो इस तरीके सवालों को आपको दिमाग नहीं लगाना है, जैसे लैंग्वेज का है वैसे करते चले जाइए।
टोटल यहाँ पर बोला है ना कि कितना पानी और मिला जाए घोल, तो घोल तो आपका पच्चीस लीटर का था, बस हो गया, सिंपल सवाल था। यहाँ पर देखिए इकतीस नंबर आपसे पूछा गया है, लिखा हुआ है ए तीस परसेंट अंक प्राप्त करके पंद्रह अंकों से फेल हो जाता है, बी चालीस परसेंट अंक प्राप्त करके पास होने वाले अंकों से पैंतीस अंक अधिक प्राप्त करता है। पास होने के लिए अंकों का परसेंटेज कितना होगा? अब देखिए यहाँ पर तीस परसेंट अंक प्राप्त किया है ए, तीस परसेंट अंक जब प्राप्त किया है ए ने तो हुआ क्या, तीस परसेंट जब इसने अंक प्राप्त किया, ठीक है ना, जब तीस परसेंट ए ने क्या किया, अंक प्राप्त किया, ठीक है ना, तीस परसेंट अंक ए ने प्राप्त किया, पंद्रह अंकों से फेल हो गए। हमने कहा अगर ये पंद्रह नंबर और पा जाता तो ये कह देते उत्तीर्ण हो जाता, यानी पास हो जाता, इसको हमने पास में कन्वर्ट कर लिया। दूसरे वाले को देखिए बी जो है चालीस परसेंट नंबर ला के पास होने से अधिक नंबर लाया है, ज़्यादा नंबर लाया, इसको मतलब माइनस करना पड़ेगा। इसको आप इधर लेके आएंगे तो यहाँ पर इसको इधर ले आइए दस, इधर इसको जोड़ दीजिए, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा दस परसेंटेज बराबर पचास, दस परसेंटेज बराबर दोस्तों कितना आ जाएगा आपका पचास, ठीक है ना। तो हंड्रेड परसेंट यानी टोटल पूर्णांक निकाल लेते हैं तो आप कहेंगे हंड्रेड परसेंट जो है पाँच सौ आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा टोटल पूर्णांक हमें 500 पता है। अब 500 का, अब उत्तीर्ण का क्या बोला, उत्तीर्ण का परसेंटेज पूछा गया है ना। अगर टोटल पूर्णांक पूछता तो 500 तो क्लियर हो गया। अब उत्तीर्ण वाला चाहे इसको ले लो चाहे इसको ले लो, दोनों का मतलब है एक ही है, चाहे इससे आंसर लगाओ चाहे इससे लगाओ, दोनों से आंसर सेम आएगा। पहले देखो उत्तीर्ण के लिए कंडीशन क्या थी, तीस परसेंट प्लस पंद्रह, है ना, इसी में रख लेते हैं। तो 500 का तीस परसेंट कितना होगा, तो आप कहेंगे 500 का तीस परसेंट तो सौ में तीस यानी डेढ़ सौ हो गया, और डेढ़ सौ में पैंसठ पंद्रह और जोड़ेंगे तो आप कहेंगे डेढ़ सौ में पंद्रह जोड़ेंगे एक सौ पैंसठ हो गया, एक सौ पैंसठ हो गया। और टोटल पूर्णांक हमारे पास 500 का था और इंटू हंड्रेड कर देंगे, परसेंटेज में पूछा गया है। अब आप कहेंगे इसको सॉल्व कर लेंगे, पाँच त्रिका पंद्रह, पाँच त्रिका पंद्रह, बस हो गया। दिख रहा है ना, बिल्कुल बच्चों वाला सवाल है, पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कुछ इसमें करना ही नहीं था। पूर्णांक पूछता तो 500 हो गया, अब इसमें रखते तो भी आंसर वही आता है ना, आपका यही आता। चलो आगे बताइए, देखो बेहतरीन सवाल है, बत्तीस नंबर, आपको जवाब देना है और जवाब दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा। देखिए सभी लोग जवाब देते देते हैं ना तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जवाब कुछ ही लोग देते हैं, बाकी लोग नहीं देते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन जवाब सभी लोग दिया करिए। यदि समीकरण x square minus b x plus c बराबर जीरो के मूल्य दो क्रमागत अगर पूर्ण संख्याएं हों तो b square minus four c का मान क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है। अब यहाँ पर क्रमागत पूर्ण संख्याएं पहले हम मान लेते हैं, पहली अगर पूर्ण संख्या अगर x है और दूसरी मान लेते हैं x plus one है, है ना, ये हमने मान लिया, ये हमने मान लिया, कोई दिक्कत नहीं है, क्रमागत पूर्ण संख्या हमारी हो गई। अब अगर x बराबर जीरो लोगे तो जीरो में वन जोड़ेंगे, जीरो वन तो क्रमागत पूर्ण संख्या होती है।
अब यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर देखो कि मूल मूल तो दो होते हैं आपके, मूलों का योगफल होता है, मूलों का गुणनफल होता है। तो इसका देखिए पहले हम ऐसा करते हैं, यहाँ पर देखो समीकरण x square minus b x plus c के मूल दो क्रमागत पूर्ण संख्या है। चलिए मूल तो हमको पता चल गया, ये मान लेते हैं अल्फा है, ये मान लेते हैं अल्फा है और इसको मान लेते हैं बीटा है। ये ये क्या है, ये बीटा है, ये अल्फा है, ये दो मूल हो गए आपके। अब यहाँ पर अगर हम निकालते हैं मूलों का योगफल तो आप कहेंगे alpha plus beta, alpha plus beta तो यहाँ रखा ही है एक्स और एक्स प्लस वन ऐड हो जाएगा इसी में से एक्स प्लस वन है ना, ये माइनस का बी अपान होता है तो माइनस तो, तो इसका माइनस तो है ही, तो, तो बी आ जाएगा, बस सीधी सी बात है। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं टू एक्स प्लस वन बराबर बी की वैल्यू हमें आ गई है। ये इसको चुपचाप ऐसे एक कोने में लिख लीजिए। अब यहाँ पर आपने पढ़ा होगा अल्फा इंटू बीटा होता है मूलों गुणनफल, अल्फा की वैल्यू हमने एक्स माना है और बीटा की माना है एक्स प्लस वन, तो इसमें गुणा कर दीजिए सीधे, तो एक्स स्क्वायर ऐसे कर दीजिए, एक्स एक्स प्लस वन यही तो है, और बराबर होता है सी अपान होता है तो यहाँ पर सी आ जाएगा, तो आप कहेंगे एक्स स्क्वायर अब प्लस का एक्स बराबर सी, ये आपका सी आ गया। अब प्रश्न में इसमें आपकी वैल्यू रखना है, रख दो, बी की वैल्यू हमें पता है, तो इसका स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा, आप स्क्वायर स्क्वायर करेंगे तो फोर एक्स स्क्वायर आएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा देंगे वन, अब प्लस का हो जाएगा फोर एक्स, प्लस का फोर एक्स हो जाएगा, है ना। अब यहाँ पर माइनस फोर सी है तो माइनस का फोर मल्टीप्लाई होगा तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, अब माइनस का फोर एक्स हो जाएगा। अब आप कहेंगे ये तो कट गया, हमने कहा बिल्कुल कट गया, अब बचा क्या, बचा क्या, वन बचा है, बस यही विकल्प हो जाएगा। तो मेन सवाल की भाषा समझनी थी, यहाँ पर मूल दिया था तो मूल आपको अल्फा बीटा ऐसे मानना था, एक एक्स एक्स प्लस वन है, क्योंकि क्रमागत बोला था ना, बस यही आपको समझना था, बाकी आप सवाल लगा लेंगे। देखो एक और सवाल है, बिल्कुल मजाक वाला सवाल आ गया है। यहाँ पर देखिए आपको बताना है आंसर क्या होगा। लिखा हुआ है किसी वस्तु को साढ़े सैंतीस परसेंट हानि के बदले साढ़े बासठ परसेंट लाभ पर बेचा जाता है तो अस्सी रुपये अधिक मिलते हैं, वस्तु क्रय मूल्य बताइए। तो पहले हम सीपी मान लेते हैं, हमने मान लिया सीपी कितना मान लिया, देखो साढ़े बारह परसेंट की सभी को पता होगा, साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, ये पाँच लिखा हुआ है, एक बटा आठ होती है, हमने कई बार बताया जब परसेंटेज चैप्टर पढ़ाए थे, है ना, हजारों बार बताया होगा एक बटा आठ। ये इसी का ये तीन गुना तो है, तो इसका मतलब साढ़े सैंतीस परसेंट की जो फ्रैक्शन वैल्यू हमारी होती है वो तीन बटे आठ हो जाती है। और इसका ये पाँच ही गुना तो है साढ़े बारह का, यानी इसका पाँच गुना एक बटे आठ कर देंगे तो आप कहेंगे साढ़े बासठ की जो वैल्यू होगी आपकी आ जाएगी पाँच बटे आठ, है ना, पाँच बटे आठ आपकी आ गई। अब आठ आठ दोनों मेहनत हमने मान लिया सी पी आठ है। अब देखो प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, यहाँ पर हानि लिखा हुआ है, हानि तो लिखा है साढ़े सैंतीस परसेंट की हानि यानी तीन बटा आठ, तीन बटा आठ यानी आठ का तीन बटा आठ तीन होता है, तो यहाँ पर अगर आठ का तीन बटा आठ तीन होता है तो आठ में से तीन हानि कर दिए तो हमारे पास कितना बचा पाँच, इधर बचा पाँच, ठीक है ना। दूसरी कंडीशन में देखिए, दूसरी कंडीशन में लिखा हुआ है कि साढ़े बारह परसेंट का लाभ, साढ़े बासठ का लाभ होता है, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू पाँच बटे आठ होती है, तो आठ का पाँच बटे आठ निकालेंगे तो आप कहेंगे तो हमारा आएगा पाँच आएगा और इसी आठ में जोड़ देंगे यानी तेरह आ जाएगा। ये आपका आ गया, दोनों कंडीशन में हमने निकाल लिया हानि और लाभ का। अब यहाँ पर कितना अधिक हो रहा है आप कहेंगे आठ, क्वेश्चन में चिल्ला के बोला है अस्सी, आठ बराबर अस्सी, <laughs> पूछा क्या गया, आठ ही बराबर पूछा गया था, मतलब कुछ करना ही नहीं है, बस अस्सी रुपये हो गया। देख रहे हैं तैंतीस नंबर का पहला ही विकल्प क्या होगा, सीपी आपका अस्सी हो गया, बस लग गया। यहाँ पर देखिए पूछा गया है, ठीक है, सवाल को ध्यान से पढ़िए और फिर जवाब दीजिए तो आंसर भी आपका आ जाएगा। लिखा हुआ है एक दुकानदार पाँच सौ बीस रुपए की दो वस्तुएं खरीदता है, एक वस्तु को सोलह परसेंट लाभ पर दूसरी वस्तु को दस परसेंट हानि पर बेचता है, जिससे उसे लेन देन में ना तो लाभ होता है और ना ही हानि होती है। ठीक है ना, यहाँ पर पूछा गया ना तो उसे लाभ होता है ना तो हानि होता है, और पूछा क्या गया है, यहाँ पर पूछा गया है वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा। ठीक है, देखो कैसे लगाएंगे, देखो <clears throat> इसको आप दो तरीके से लगा सकते हैं, एक एलिगेशन भी होता है, एक दूसरा तरीका है, दोनों तरीके से आप लगा सकते हैं। देखिए एक तरीका हम आपको बेसिक वाला ही बता दे रहे हैं। देखो यहाँ पर हमने मान लिया कि हानि पर जो बेची जा रही है वस्तु, यहाँ पर बोला है ना एक वस्तु को लाभ पर दूसरी पर हानि, अब पूछा क्या गया है, हानि वाला पूछा गया है। हमने मान लिया हानि पर जो बेची जा रही है वस्तु उसका जो सीपी है कितना है, एक्स रुपया है, ये हानि पर है, ठीक है ना, हानि पर है। हानि पर सीपी, लाभ पर कितना होगा, टोटल तो पाँच सौ बीस रुपये में बेचना है, इसका मतलब है जो लाभ पे होगा, लाभ पे होगा, ठीक है ना, लाभ पर जो बेची गई है वस्तु उसका जो सीपी आपका हो जाएगा, लाभ वाले का कितना हो जाएगा, आप कहेंगे पाँच सौ बीस माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। अब टोटल जोड़ेंगे तो पाँच सौ बीस ही आपका आ जाएगा। अब प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, यहाँ पर लिखा हुआ है एक्स जो है दस परसेंट, यहाँ पर लिखा हुआ है ना दस परसेंट हानि, और यहाँ पर कितना लिखा हुआ है सोलह परसेंट, तो दस परसेंट के हानि के साथ बेचता है, ठीक है ना। तो यही जो आपका है दस परसेंट की हानि के साथ बेचता है, तो इसका मतलब एक्स का दस परसेंटेज बराबर जो शेष हमारा है वो कितना है पाँच सौ बीस है माइनस का एक्स है, ठीक है ना, और ये सोलह परसेंट के लाभ पे सोलह परसेंटेज, परसेंटेज से परसेंटेज कट गया, दो पंचे दस और दो अट्ठे सोलह। अब यहाँ पर आ गया पाँच एक्स बराबर आठ गुणा कर देंगे, आठ जीरो जीरो, आठ दूनी सोलह, आठ पंचालीस इकतालीस चार सौ, यहाँ पर आएगा माइनस का आठ एक्स, ये इधर आ जाएगा तेरह एक्स, तेरह एक्स बराबर आपका आ जाएगा कितना, यहाँ पर भाग देंगे तेरह ते उनतालीस, तेरह दूनी छब्बीस, एक्स बराबर तीन सौ बीस आ जाएगा, ठीक है ना। ये एक्स बराबर आपका कितना आ जाएगा तीन सौ बीस, ठीक है ना, तीन सौ बीस, यानी एक्स बराबर आपको पता चल गया तीन सौ बीस है। और यही हानि पर सीपी आ गया। इसी में पूछा गया था, क्या पूछा गया था कि दस परसेंट हानि पर बेची गई विक्रय मूल्य क्या होगा, तो दस परसेंट घटा के निकाल लीजिए एसपी कितना होगा, तो आप कहेंगे जीरो जीरो कट गया, जीरो जीरो कट गया, नौ दूनी अठारह, नौ तिरिका सत्ताईस, एक अट्ठाईस, दो सौ अट्ठासी रुपये आ जाएगा। तो इसको लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, दो सौ अट्ठासी रुपये आपका हो जाएगा, कोई ज़्यादा इसमें समय नहीं लगेगा, इस तरीके से भी आप तेज़ी से लगा सकते हैं। चलो यहाँ पर बताइए पैंतीस नंबर का आंसर क्या होगा। देखो इस सवाल को आपको लगाना है बाई ऑप्शन से, ऑप्शन से लगाइए, बाकी जल्दी लग जाएगा, ठीक है ना। बोला क्या गया है, बोला गया है उनके पास आमों की संख्या कितनी है, आमों की संख्या पूछा गया है। यदि राम श्याम को एक आम दे देता है तो दोनों के बराबर आम हो जाते हैं। तो ऐसा ऑप्शन देखिए जिसमें बराबर हो जाए, तो ऐसा करते हैं बराबर हो जाते हैं। क्या बोला है, राम और श्याम, ठीक है ना, राम और श्याम पूछा गया है। तो ऐसा करते हैं, यहाँ पर किसको देता है, राम श्याम को देता है, यानी इससे ये वाला तो कम ही रहेगा ना, तो ये इसको एक आम देगा तो मान लो चार चार हो गए दोनों के। यदि राम को एक आम दे देता, यदि देखो यहाँ पर पहले समझ लो, राम श्याम को यहाँ पर हम लिख देते हैं, देखो पाँच और अगर तीन लेते हैं, ये अगर मान लेते हैं राम है और ये है श्याम के पास, राम श्याम को देगा तो चार चार हो जाएंगे बराबर, बिल्कुल सही है। यदि श्याम राम को, यदि श्याम राम को दे देगा तो इसके बाद छः हो जाएंगे, इसके बाद दो, क्या इसका ये तीन गुना है? बिल्कुल है, तीन गुना हो जाते हैं, बस विकल्प नंबर तीसरा हो गया। तो ऐसे प्रश्नों को आप ऐसे ही लगा सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं थी, है ना। इस तरीके से आप लगा लेंगे, बाकी यही ऑप्शन आपका मैच ही करेगा और बाकी किसी मैच ही नहीं करेगा। देखो यहाँ पर बताइए छत्तीस नंबर का आंसर क्या होगा, चलिए दिख रहा होगा। यहाँ पर पूछा गया संगीता ने पंद्रह परसेंट के लाभ पर एक साड़ी बेची, उसने एक साड़ी को दस परसेंट कम पर खरीदी होती और पिछली बिक्री मूल्य की तुलना में चार सौ रुपये अधिक पर बेच दिया होता तो तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज का लाभ प्राप्त होता है। साड़ी का मूल्य बताइए। इस प्रश्न को हमने कई बार बताया इस टाइप के, देखो सीपी लिखो एक तरफ एसपी लिखो। हमने मान लिया पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेची यानी सौ रुपये उसका सीपी रहा होगा तो पंद्रह परसेंट का लाभ का मतलब एक सौ पंद्रह रुपये में बेची होगी, ये बात क्लियर है। अब उसने साड़ी को दस परसेंट कम में खरीदा, यानी अब वो नब्बे रुपये में अगर खरीदा होता तो बोला है नब्बे रुपये में खरीदा होता तो यहाँ पर चार सौ रुपये अधिक, इसको भूल जाइए। और यहाँ पर लाभ बोला है तैंतीस दशमलव तीन तीन, है ना। तो इसका मतलब यहाँ पर इसको अगर हम यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा तैंतीस से एक बटा तीन, यानी सौ बटा आपका तीन ही तो होता है ना, सौ बटा तीन होता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका जो यहाँ पर सौ बटा तीन हो जाएगा इसका फ्रैक्शन वैल्यू, ठीक है ना। तो सौ बटा तीन, एक बटा तीन हो जाएगा, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक बटा तीन, एक बटा तीन हो जाएगा, ठीक है ना। एक बटा तीन इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है। तो अब एक बटा तीन देखिए यहाँ पर लाभ बोला है तो एक बटा तीन नब्बे का एक बटा तीन निकालेंगे तो कितना आएगा, नब्बे का एक बटा तीन निकालेंगे तो आपका आएगा तीस आएगा, ठीक है ना। तीस इसी में जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा एक सौ बीस, कितना हो जाएगा एक सौ बीस। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस में बेच रहे हैं, यानी पाँच रुपये का हमें प्रॉफिट हो रहा है, और यहाँ पर चार सौ रुपये अधिक मिल रहे हैं। पाँच बराबर चार सौ तो एक बराबर आपका आएगा अस्सी, एक बराबर अस्सी तो सौ बराबर यानी सीपी आपको निकालना है सौ बराबर, तो सौ बराबर आपका कितना आ जाएगा आठ हज़ार, ठीक है ना। इस टाइप के प्रश्नों को इसके पहले वाले वीडियो पे कराया था, एक बार वहाँ भी देख लीजिएगा, अच्छे से क्लियर आपका हो जाएगा। आठ हज़ार होगा छत्तीस नंबर का। तीसरा नंबर क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए पूछा गया सवाल है, सैंतीस नंबर है, सवाल को ध्यान से पढ़ते हैं और जवाब दीजिए इसका आंसर क्या होगा। देखिए सवाल को थोड़ा सा बड़ा है, समझ लीजिए। पूछा क्या गया है, दिए गए चित्र में एक चतुर्थांश है दिया गया है। अब पूछा गया है कि यहाँ पर इसका देखो, यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं वर्ग। वर्ग की भुजा अगर हमें बीस दी गई है, वर्ग की भुजा क्या है बीस, ये छायांकित भाग का हमें एरिया निकालना है। तो इसका एरिया हम कैसे निकाल सकते हैं, देखो ये सर्कल होता है, ये सर्कल होता है, ठीक है ना। ये जो भाग होता है ना, ये ये आपका, ये क्वाड्रेटिक होता है और यही क्वाड्रेटिक यहाँ पे देखिए ध्यान से बना हुआ है, यही क्वाड्रेटिक बना हुआ है। यानी आप ये कह सकते हैं सर्कल का एरिया का चौथाई भाग होता है। कितना होता है? चौथाई भाग। यानी इस सर्कल का जो एरिया होगा चौथाई भाग कितना हो जाएगा? एक बटा चार पाई आर स्क्वायर. और यहाँ पर अगर हम पूरे में से अगर इसको अगर हटा देते हैं स्क्वायर का, इसका स्क्वायर होता है ए स्क्वायर, तो आपका यह शेडेड रीजन जो है ना निकल आएगा। ये बात आपको क्लियर हो गई। तो सबसे पहले यहाँ पर रेडियस पता होने चाहिए। देखो यहाँ पर हमें भुजा बीस पता है, इसका वर्ग का विकर्ण कितना होगा? वर्ग का विकर्ण हो जाएगा ए रूट टू यानी बीस रूट टू। और यही तो हमारी इसकी क्या होगी, त्रिज्या भी हो जाएगी। तो त्रिज्या हमको निकालना था, ये आर हमको पता चल गया, आर हमारा कितना हो जाएगा बीस रूट टू, यही त्रिज्या भी इसकी क्या हो जाएगी, सर्कल की हो जाएगी। तो एक बटा चार रखिए, पाई की वैल्यू बोला चिल्ला चिल्ला के थ्री पॉइंट वन फोर रखिए, आर की वैल्यू कितना रखेंगे बीस रूट टू, बीस रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो बीस का स्क्वायर कितना होता है चार सौ, रूट टू का स्क्वायर टू, चार सौ गुणे दो आठ सौ आ जाएगा, माइनस ए स्क्वायर, बीस का स्क्वायर कितना होता है चार सौ, है ना। ये आपको इतना तो करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। इसको करेंगे कितना आ जाएगा, देखो चार दूनी आठ, दो सौ आएगा, है ना। अब गुणा कर लेंगे इसमें तो आपको कितना आ जाएगा छः सौ अट्ठाईस, अब माइनस का चार सौ, ठीक है ना। ये आपका आ गया। अब इसको माइनस कर लेंगे तो दो सौ अट्ठाईस, जिनका भी दो सौ अट्ठाईस आ रहा है, विकल्प नंबर चौथा बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। शेडेड रीजन का एरिया आपसे पूछा गया था। यहाँ पर देखिए अड़तीस नंबर आपसे पूछा गया है, बेहतरीन सवाल है, यहाँ पर भी आपको जवाब देना है। किसी मोड़, किसी रोड रोलर की आधार त्रिज्या और ऊंचाई क्रमशः 0.7 एवं 10 सेंटीमीटर दी गई है, ये 2400 बार घूमता है तो 80 परसेंट हिस्से को समतल कर देता है, तो 5.9 रुपीज प्रति वर्ग सेंटीमीटर की दर से समतल करने का खर्च क्या होगा। देखिए बहुत ही सिंपल है, कैसे लगाते हैं देखिए। अड़तीस नंबर देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए एक रोलर है तो उसका मतलब सरकमफ्रेंस क्या होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है ना। टू पाई आर एच होता है ना, पूरा ऊंचाई भी उसकी रहेगी रोलर की, तो टू पाई आर एच यहाँ पर लिखेंगे टू पाई आर एच, ठीक है ना। रोलर की जो आधार त्रिज्या ऊंचाई है यहाँ पर दिया गया है, और कितनी बार घूमता है ये तो टू पाई आर एक चक्कर हो गया, लेकिन चौबीस सौ चक्कर घुमाता है तो चौबीस सौ गुणा इसे हम कर देंगे, ठीक है ना। अब बराबर यहाँ पर बोला है ना, यहाँ पर बोला है कि 80 परसेंट हिस्से को समतल कर देता है, यानी हमने मान लिया ए है भाग, उसका 80 परसेंट हिस्सा यानी टोटल का अट्ठासी परसेंट कितना होता है, अट्ठासी लिखा हुआ है, तो अट्ठासी परसेंट मतलब अट्ठासी बटे सौ, ठीक है ना। अब इसको आप सॉल्व कर लेंगे, यहाँ पर कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है। यहाँ पर आपको देखिए टू रखेंगे और यहाँ पर देखिए पाई की वैल्यू क्वेश्चन में दी गई है, नहीं दिया गया, बाईस बटे सात रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, बाईस बटे सात। रेडियस हमें पता गया, रेडियस हमें दिया गया है क्वेश्चन में, रेडियस कहाँ पर है, रेडियस देखिए दिया गया है, यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आधार की त्रिज्या यानी जीरो पॉइंट सेवन है, जीरो पॉइंट सेवन है, ठीक है ना, जीरो पॉइंट सेवन है आपका इंटू हाइट कितनी दी गई है, हाइट दस दी गई है, हाइट दस दी गई है, बराबर चौबीस सौ इंटू बराबर इंटू चौबीस सौ तो इसी में है, ठीक है ना, इंटू चौबीस सौ, यहाँ पर देखिए आर एच हो गया ना, इंटू चौबीस सौ, यहाँ पर इंटू चौबीस सौ रखना है, एक सेकेंड, चलिए यहाँ पर देखिए यहाँ एच हो गया ना, फिर इंटू चौबीस सौ बराबर ए इंटू अट्ठासी बटे सौ, ठीक है ना। अब इसमें पूरा सॉल्व करके ए निकालेंगे, ए निकाल लेंगे, तो ए निकाल लीजिए, कैलकुलेशन है, ठीक है ना, एक लाख बीस हज़ार आएगा, आप निकाल लीजिएगा, एक लाख बीस हज़ार आएगा, कैलकुलेशन है और कुछ नहीं, ए की वैल्यू निकाल लीजिएगा, जितना आ जाए उसमें से फिर आपको क्या करना है, ये जो पाँच रुपया पंचानवे पैसा लिखा है ना, इसी में मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा सात लाख चौदह हज़ार रुपया, ठीक है ना। कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है, कैलकुलेशन आप कर लीजिएगा, इसका राइट आंसर दूसरा वाला हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखिए उनतालीस नंबर आपको बताना है, यहाँ पर देखिए क्या एक तालिका दी गई है क्या, चलो बड़ी बड़ी लंबी तालिका दी गई है, चलो यहाँ पर देखते हैं। पूछा गया है किसी विषय में सभी छात्रों के कुल अंक अधिकतम हैं किसमें हैं, ये आपको बताना है। तो पहले हम अंग्रेजी की बात करते हैं, तो ये तो बिल्कुल एक कैलकुलेशन है वाला सवाल दे दिया है ना। अंग्रेजी की बात करते हैं तो इन सबको जोड़ो कितना होगा, गणित को जोड़ो कितना होगा, विज्ञान को जोड़ो कितना होगा, हिंदी को जोड़ो कितना होगा, सबको जोड़ो कितना होगा, और सबको जोड़ लीजिएगा, और जिसमें ज़्यादा आ जाए वही टिक कर दीजिएगा। तो ये तो सवाल, ये तो ऐसा लग रहा है जैसे छोटे बच्चों का सवाल है, जोड़ घटाने वाला है, है ना। जोड़ लीजिएगा, जो ज़्यादा हो अब बता दीजिएगा इसका आंसर क्या आएगा, ठीक है ना। इसका आंसर देख लीजिएगा, जिसमें संख्या सबसे ज़्यादा आए वही आपका आंसर हो जाएगा। चलो आगे बताइए, उनतालीस बाद चालीस इकतालीस नंबर देखिए, ये भी देखिए सवाल काफ़ी बड़ा है। पहले तो आप चित्र देख लीजिए, चालीस इकतालीस के बीच है। पांच ट्रकों का तय की गई दूरी दी गई है, ट्रक है, ट्रक है ना, ऐसे ट्रक बनते हैं क्या, चलो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ ट्रक की दूरी दी गई है और यहाँ पर हम थोड़ा सा क्वेश्चन को छोटा कर देते हैं, तभी तो लगा पाएंगे, नहीं लगा ही नहीं पाएंगे, है ना। अब जूम वूम ज़्यादा के चिल्लाइए मत, नहीं जूम करेंगे तो फिर आपको दिखेगा भी नहीं, देखो दिखेगा तो लेकिन पूरा अच्छे से नहीं दिखेगा। देखिए चालीस नंबर में आपसे क्या पूछा गया, क्वेश्चन पढ़िए। लिखा हुआ यदि ट्रक ए ने दी गई दूरी 47.5 किलोमीटर प्रति घंटे के औसत गति से तय करती है, तय करे तो इसे दूरी तय करने में समय, समय बराबर दूरी बटे चाल, समय बराबर दूरी बटे चाल। ए वाला कहाँ है, ए वाला ये है, समय बराबर ये दूरी है, ये दूरी है ना, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। दूरी कितना दिया गया है, आप कहेंगे दूरी दी गई है 475, ये दूरी दी गई है। और दूरी, दूरी बटे क्या होता है, चाल होता है, चाल तो दिया ही है क्वेश्चन में, तो ये भी सवाल नहीं, कुछ में खास दम नहीं है, बस डिवाइड कर लो, डिवाइड कर लो, बस हो गया, डिवाइड कर लो, दस घंटे हो गया, बस। राइट आंसर क्या होगा, दस घंटे। इसमें एक और सवाल था इकतालीस नंबर, इकतालीस नंबर देखो, पहले सवाल पढ़ लीजिए क्या लिखा है। लिखा हुआ ट्रक ई द्वारा तय की गई दूरी ट्रक बी तथा सी द्वारा मिलाकर तय की गई दूरी का लगभग कितना परसेंट है, यानी ई और बी और सी, ई बी और सी, ई और बी और सी, देखो ध्यान से देखिए, ई और बी और सी, बताइए इसका आंसर क्या होगा।
तो यहाँ पर अगर हम ई की बात करते हैं तो ई तो आपका कहेंगे पाँच सौ पचहत्तर है। इसके बाद बी और सी लिखा था ना, तो बी और सी तो आपका ये वाला है, ये वाला है बी और सी। तो अब हम आपसे कहेंगे इनको जोड़िए तो आप कहेंगे ये तो पाँच सौ पचहत्तर तो वैसे रहेगा ही, और दोनों को बोला गया था जोड़ कर योग टोटल, तो इनको जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, जोड़ लीजिए यहाँ पर कितना आएगा, जीरो पाँच पाँच दस और यहाँ पर पाँच तीन आठ एक नौ, ये आपका आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा, है ना। देख लीजिए कैलकुलेशन। अब नौ से भाग दे देंगे तो कितनी बार जाएगा, नौ छः का चौवन और तीन बचेगा, है ना, तीन बचेगा फिर पैंतीस हो जाएगा, फिर नौ त्रिका सत्ताईस, नौ छः का चौवन, लगभग सिक्सटी थ्री पॉइंट को समथिंग जा रहा है। तो सिक्सटी थ्री पॉइंट समथिंग जा रहा है तो आपको कौन सा विकल्प टिक करके आना है, कौन सा विकल्प मार के आओगे, इसको मार के आओगे विकल्प नंबर दूसरे वाले को, तभी नंबर मिलेगा, है ना। एक और सवाल देखिए, एक और आ गया है सवाल, देखिए अच्छे सवाल हैं, आप प्रैक्टिस करते रहिए, लगाते रहिए, लेखपाल हंड्रेड परसेंट आप बन जाएंगे। यहाँ पर देखिए बयालीस नंबर में आपसे पूछा गया है, किसी त्रिभुज की ऊंचाई उस वर्ग के परिमाप के बराबर है जिसका विकर्ण नौ रूट टू मीटर है एवं उसी त्रिभुज का आधार उस वर्ग की भुजा के बराबर है, इसका क्षेत्रफल इतना दिया गया है। तो पूछा गया त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। देखो सबसे पहले देखो वर्ग की भुजा, विकर्ण क्या होता है, आप सबने पूछा विकर्ण क्या होता है, तो विकर्ण हमने कहा कि विकर्ण तो हमारा ए रूट टू होता है, है ना, ए रूट टू विकर्ण होता है, यही विकर्ण क्वेश्चन में दिया है नाइन रूट टू, हमने कहा बिल्कुल सही है, तो ए, ए का मतलब नौ, यानी वर्ग की जो भुजा है वो कितना है, वर्ग की भुजा आपको पता चल गई नौ मीटर है, और त्रिभुज की ऊंचाई वर्ग के परिमाप के बराबर है, इसका मतलब त्रिभुज की ऊंचाई जो हो जाएगी इसका परिमाप कितना हो जाएगा, यानी हम कह देंगे त्रिभुज की जो ऊंचाई होगी, हाइट होगी, इसके परिमाप यानी परिमाप फोर ए होता है, नौ चौको छत्तीस हो गया। त्रिभुज की हमको ऊंचाई तो पता चल गई छत्तीस हो गई, और दूसरे त्रिभुज की भुजा हमको दिया है क्वेश्चन में, देखिए क्षेत्रफल दिया है, कोई बात नहीं है, इसका क्षेत्रफल है ना, इसका अंडर रूट ले लेंगे तो आप कहेंगे दूसरे वाले त्रिभुज की जो भुजा होगी इसकी भुजा कितनी आ जाएगी, इसकी भुजा हमारी कितनी आ जाएगी अट्ठाईस, है ना, इसका वर्गमूल लेंगे अट्ठाईस आ जाएगा, अट्ठाईस आ जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या बोला है क्वेश्चन में, बोला है अट्ठाईस आ गया यहाँ पर। अब यहाँ पर त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई होता है, तो एक बटे दो आधार कहाँ पे है, आधार तो ये भुजा हो जाएगी, आधार ये हो गया और ऊंचाई हमने छत्तीस निकाली लिया, बस चुपचाप इसे गुणा कर लो, आंसर आ जाएगा। तो छत्तीस गुणे चौदह करेंगे तो आप कहेंगे छत्तीस गुणे चौदह तो पाँच चार होता है, हमने भी कहा बिल्कुल होता है तो होता है, बस विकल्प नंबर फर्स्ट वाला क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा। जैसे प्रश्न कहे वैसे करते चले जाइए, सवाल आपका लग जाएगा। देखो एक और सवाल आ गया है, बहुत अच्छा सवाल है, छोटा सवाल है, सिंपल सवाल है। पूछा गया है एक वर्ग की प्रत्येक भुजा एक समबाहु त्रिभुज की भुजा के समान है, तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। अब देखो यहाँ पर बोला है ना कि यहाँ पर एक वर्ग की प्रत्येक भुजा एक समबाहु त्रिभुज की भुजा के बराबर है, चलो कोई दिक्कत नहीं, क्षेत्रफल पूछा गया है। तो वर्ग का अगर हम आपसे कहें कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, तो आप कहेंगे वर्ग का क्षेत्रफल तो हमने पढ़ाया है ए स्क्वायर होता है, अब हमने कहा बताइए समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, तो आपने कहा root three by four A square होता है। हमने कहा इनको काट दो, ये इधर चला जाएगा, तो आप कहेंगे four is to root three हो जाएगा। हमने भी कहा बिल्कुल सही जवाब दिए हैं। तो यहाँ पर दूसरा नंबर क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा। बस सिंपल सवाल था। यहाँ पर देखते हैं चवालीस नंबर आपसे क्या पूछ रहा है, कह रहा है यदि पाँच आठ सात तीन के समांतर माध्य छः हो तो एक्स का मान क्या होगा। चलिए इसका आंसर बताइए सभी लोग क्या होगा। तो देखिए समांतर माध्य होता क्या है, देखो समांतर माध्य एक तरीके से एवरेज होता है, सबको जोड़ लो और जितने नंबर उससे भाग कर दो। तो सबको जोड़ेंगे, देखिए आठ पाँच तेरह सात बीस, बीस चार चौबीस तीन सत्ताईस दो उनतीस इकतीस तीस हमारा आएगा। और तीस प्लस एक्स टोटल नंबर हमारे पास आठ थे और यही हमें माध्य क्वेश्चन में छः के बराबर दिया गया है। तो आप कहेंगे तीस प्लस एक्स बराबर अक्षंग अड़तालीस होता है, एक्स बराबर अड़तालीस में तीस घटाएंगे आप कहेंगे अठारह आएगा, हमने भी कहा अठारह आएगा। अब बिल्कुल बिल्कुल विकल्प नंबर क्या होगा, चौथे नंबर के साथ आंसर सही हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो बहुलक पूछा गया, बारंबारता एक बंटन दे के बहुलक पूछ रहा है, तो बारंबारता वाला भी सवाल हमने एक बार करवाया था आपको इस टाइप का, है ना। तो देखिए यहाँ पर आपका सबसे पहले देखो सबसे अधिक जो बारंबारता है कहाँ पे दी गई है, देखो यहाँ पर रेंज वाला सवाल है, तो यहाँ पर सबसे बड़ी बारंबारता आपका इसी में दिया गया है चौबीस है, तो इसका रेंज हम ये वाला ले लेंगे, है ना। तो इसका जो फार्मूला क्या होता है, सीधे हम फार्मूला लिख रहे हैं, देखो फार्मूला बेस सवाल है बस और कुछ नहीं। बहुलक बराबर फार्मूला क्या होता है, एल प्लस, ठीक है ना, एल प्लस यहाँ पर आपका होता है F one minus F zero, F one minus F zero, और यहाँ बटे में होता है, यहाँ बटे में होता है two F one minus F zero minus का एफ टू इंटू एच, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर F one minus F zero है ये, अब कहेंगे आप कहेंगे एफ वन एफ टू ये तो हमने कर ही लिया है ना। तो यहाँ पर देखो इसके जो पहले वाला नंबर होता है ना, यहाँ पर इसके जो पहले वाला नंबर होता है इसको बोलते हैं हम एफ जीरो। ये क्या है, एफ जीरो है, ये तो एफ वन है ही, ये आपका एफ टू हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, एफ टू हो जाएगा। चलो इसी में रख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर एल मतलब लोअर नंबर लेना है, बीस आएगा, बीस प्लस है ना, यहाँ पर एफ वन हमने बोला ना, एफ वन कितना आएगा इसमें, तो एफ वन देखिए आपका आ जाएगा यहाँ पे एफ वन, तो एफ वन आपका यहाँ पे कितना है, एफ वन आपका हो जाएगा यहाँ पे F one minus F zero है ना, तो एफ वन यही, एफ वन तो यही है ना, एफ वन यही वाला है, यही वाला एफ वन रहता है, तो एफ वन ये एफ जीरो है, तो F one minus F zero होता है, तो चौबीस में से क्या करेंगे, पंद्रह को पहले क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, चौबीस में से पंद्रह को माइनस कर देंगे और बट्टे में कितना आएगा, दो गुणे एफ वन है ना, तो दो गुणे चौबीस यानी अड़तालीस आपका हो जाएगा। अब माइनस यहाँ पर आपको F one F zero F two को माइनस करना है, तो इसका मतलब माइनस पंद्रह और माइनस का एट, ठीक है ना, इंटू हाइट, हाइट हमारी कितनी है, दस दस का अंतर है ना यहाँ पे, वही वहाँ पे दस लिखेंगे हाइट, यानी जो गैपिंग होती है। बस इसको आपको सॉल्व कर लेना है, कुछ नहीं है, कैलकुलेशन बेस्ड था, तो इसका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स। बस सॉल्व कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर देखिए एफ वन ये होता है, इसके पहले एफ जीरो होता है, इसके बाद एफ टू होता है, ये एल लेते हैं, हाइट क्या होती है, इनके बीच में जो डिफरेंस होता है, जो गैपिंग होती है। उम्मीद है समझ गए होंगे, फार्मूले बेस्ड सवाल है, इसको एक बार अच्छे से देख लीजिएगा।
देखो छियालीस नंबर आपसे पूछा गया है, इसका गुणनखंड एक्स प्लस टू है तो पी का मान बताइए। अब देखिए ऐसे प्रश्नों को तो आप उड़ा देंगे, हवा में उड़ा देंगे, है ना। हवा में कैसे उड़ाते हैं, देखो एक्स प्लस टू है ना, तो कहेंगे एक्स प्लस टू बराबर जीरो, तो एक्स बराबर माइनस टू, कई बार बताया है। अब इसी में ऐसे रख दो, जहाँ जहाँ एक्स दिखे वहाँ पर माइनस टू रखो, माइनस टू का स्क्वायर चार होता है और माइनस टू गुणे फाइव करेंगे तो आप कहेंगे ये तो माइनस में आएगा, यहाँ पर माइनस लगाना पड़ेगा, है ना, माइनस में लगाना पड़ेगा। दो पंचे दस, तो पंचे दस होगा, सही तो है। अब प्लस का पी बराबर जीरो, अब हमने कहा ये तो माइनस छः है और तो पी बराबर आपका आ जाएगा छः, पी बराबर कितना आ जाएगा छः। बस सिंपल सवाल था, कोई दिमाग ही नहीं लगाना था। विकल्प नंबर तीसरा वाला क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए सैंतालीस नंबर पूछा गया है, आंकड़े दिए गए हैं, माध्यिका और बहुलक का माध्य पूछा गया है। इस टाइप के भी प्रश्नों को हमने कम से कम पचासों बार करवाया होगा, है ना। तो सबसे पहले इनको आरोही क्रम में रख लो। आरोही क्रम में कैसे रखते हैं, बढ़ते क्रम में पहले लिखेंगे छः, फिर सात, सात दो बार है, ध्यान से देखिएगा। आठ हमारा तीन बार है, आठ आठ लिख लो ऐसे, फिर नौ है, फिर क्या है दस है, ऐसे लिख लो, कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है ना। बहुलक देखिए, बहुलक सब ज़्यादा यहाँ पे आठ है, बहुलक हमारा आठ है, ठीक है ना। बहुलक हमारा कितना आया है, बहुलक हमारा आठ आ जाएगा, ये सिंपल है, बहुलक हमने आठ निकाल लिया। अब समस्या आती है माध्यिका, माध्यिका क्या होता है, मिडिल नंबर होता है। यहाँ पर तीन हटाओ, यहाँ पर तीन हटाओ, आठ आठ सोलह, सोलह में दो का भाग देंगे, यानी माध्यिका आपका आएगा आठ। माध्यिका कितना आएगा आठ, माध्यिका कितना आएगा, माध्यिका यहाँ पर कितना आ जाएगा आठ, है ना। माध्यिका भी आपका आठ हो जाएगा। प्रश्न में पूछा क्या गया, इन्हीं का माध्य, फिर ऐसे माध्य निकालोगे तो सोलह बटे दो, यानी सोलह बटे दो का मतलब होता है आठ होता है। आठ ही तो आंसर आएगा, देख लीजिए आठ आएगा ना, बिल्कुल सही है, आठ आंसर आएगा। सैंतालीस नंबर का आठ आंसर होगा, बिल्कुल सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। चलो एक और सवाल है, ये सवाल देखिए कम से कम हमने एक हज़ार बार बताया होगा, समलंब चतुर्भुज वाला फिर से घूम फिर के वही सवाल आ गया है। चलिए जवाब दीजिए, इसका आंसर क्या होगा। समलंब चतुर्भुज एबीसीडी का क्षेत्रफल क्या होगा यदि A B parallel D C है, ए बी बराबर छब्बीस, बी सी बराबर इतना, सी डी बराबर इतना, तो डी ए बराबर इतना, तो पूछा क्या गया है, क्षेत्रफल पूछा गया। अच्छा क्षेत्रफल पूछा गया है, चलिए कैसे लगाते हैं देखो, सबसे पहले आपको हम समलंब चतुर्भुज बना देते हैं, है ना, एक बार तेजी से बना देते हैं। देखो यहाँ पर इस तरीके से करेंगे, ऐसे ऐसे और ऐसे, ये बन गया, है ना। अब यहाँ पर देखो ये छोटी भुजा है, ये यही समांतर होती है, यही समांतर होती है, सबको पता है। तो हम नाम पहले नामकरण कर देते हैं इनका, ये मान लेते हैं ए है, ये बी है और ए बी, और इसको मान लेते हैं ये सी है और ये मान लेते हैं डी है। इतना हमने कर लिया ए बी सी डी, कोई दिक्कत नहीं है। तो ए बी तो क्वेश्चन में दिया ही है छब्बीस है, इसका मतलब छब्बीस है, तो यहाँ पर सी डी भी दिया होगा, सी डी दिया है क्या? हाँ बिल्कुल दिया, सी डी चालीस है। ऐसे करते हैं, ऐसे एक लाइन खींच देते हैं, एक हम ऐसे खींच देते हैं, कोई दिक्कत तो है नहीं। तो इसका मतलब ये छब्बीस तो कन्फर्म है, ये छब्बीस तो आपका हो ही जाएगा यहाँ तक, है ना, यहाँ तक छब्बीस आपका हो जाएगा। कुल मिला के हमें हाइट निकालना है, क्या निकालना है, हाइट। अब देखो ये नब्बे डिग्री पे होता है, ये भी नब्बे डिग्री पे रहता है। तो अब देखो छब्बीस हो गया है, अभी चालीस में छब्बीस घटाएंगे तो आप कहेंगे चालीस में छब्बीस घटाएंगे चौदह आएगा, है ना, कितना आएगा, चौदह ही तो आएगा, छब्बीस, हाँ चौदह चौदह आ जाएगा, ठीक है ना, देख लीजिए यहाँ पर टोटल छब्बीस है ना, देखो यहाँ पर ये ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये क्वेश्चन में दिया है ना, यहाँ पे कहाँ पे दिया है, B C A B D C, देख लीजिए यहाँ पर छब्बीस छब्बीस दिया ही है, ठीक है ना, छब्बीस छब्बीस दिया गया है। तो यहाँ पर इसका कितना हो जाएगा, ये डिस्टेंस आपकी सात हो जाएगी, सात इधर हो जाएगी, सात इधर हो जाएगी, ये सात हो जाएगी। और क्वेश्चन में ए डी और कुछ भी दिया है, देख लीजिए यहाँ पर बी सी, अच्छा बी सी दिया है क्वेश्चन में, बी सी आपका दिया गया, ये बी सी आपका पच्चीस दिया गया है, अच्छा ये पच्चीस है, ठीक है ना, और यहाँ पर डी ए भी आपका पच्चीस दिया गया, चलो ठीक है। तो इसका मतलब ये सात है, ये पच्चीस है, ये समान, ये दोनों बराबर है ना, इसलिए आप ये पाइथागोरस थ्योरम लग जाएगी यहाँ पे। ये सात है, ये पच्चीस है, तो ये वाली कितनी रहेगी, चौबीस, ये कितनी रहेगी, चौबीस। कुल मिला के हमें हाइट निकालना था और हमें हाइट पता चल गई ये चौबीस है, अब आपका फार्मूला लग गया। कुल मिला के हाइट के लिए इतना ताम झाम हमें करवा रहा था सवाल पे। तो यहाँ पर देखेंगे इन दोनों भुजाओं का सम जोड़ेंगे, छब्बीस चालीस कितना होता है, छब्बीस चालीस जोड़िए यहाँ पर, छब्बीस अब प्लस का चालीस इंटू ऊंचाई हमने निकाली लिया चौबीस। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, बारह आएगा, चालीस पचास साठ यानी कितना आ जाएगा, छाछठ, छाछठ आ जाएगा गुणे बारह, बारह छंग बहत्तर, बारह छंग बहत्तर, बहत्तर सात कितना होता है, उन्नीस, सात सौ बानवे, सात सौ बानवे आएगा। कुल मिला के देखिए दोस्तों यहाँ पर हाइट का जाम ताम था और कुछ नहीं था। ये भुजा छब्बीस है, यहाँ भी छब्बीस होगी, इधर भी सात होगी, इधर भी सात होगी, छब्बीस चौदह तभी चालीस होगा। और ये हमको पता है सात है, ये पता है पच्चीस है, यहाँ पाइथागोरस थ्योरम निकाल के सात चौबीस पच्चीस की ट्रिपलेट होती है, चौबीस अगर हमको हाइट पता चल गई तो एक बटा दो समांतर भुजाओं का योगफल गुणे ऊंचाई, ये फार्मूला होता है, इसी से आपको लगाना पड़ेगा, आंसर आपका आ जाएगा। देखो बहुत बढ़िया सवाल है, बहत्तर सौ के सभी गुणनखंडों की संख्या बताइए। तो पहले बहत्तर सौ के हम अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे। अभाज्य गुणनखंड कैसे लिखते हैं, देखो बहत्तर सौ के आप पहले अभाज्य गुणनखंड निकाल लीजिएगा, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा टू की पावर फाइव इंटू थ्री की पावर टू इंटू फाइव की पावर टू, ये आपका अभाज्य गुणनखंड आएंगे, ठीक है ना। दो दो पाँच बार से कटेगा, तीन तीन से दो बार, पाँच पाँच। अब इनकी पावर में एक एक बढ़ा देते हैं, कई बार बताया है, पाँच में से एक जोड़ेंगे छः आएगा, दो में एक जोड़ेंगे तीन आएगा, दो में एक जोड़ेंगे तो तीन आएगा, तीन त्रिका नौ, नौ छः का चौवन। तो बहत्तर सौ में जो गुणनखंड यानी फैक्टर की संख्या हो जाएगी, यहाँ पर फिफ्टी फोर हो जाएगा राइट आंसर। चलिए लास्ट प्रश्न है, यहाँ पर आपको जवाब देना है, यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, पचास नंबर। देखो लिखा क्या है, एक जी केंद्रक है, A B B C F A B C की माध्यिकाएं दी गई हैं, जिसका क्षेत्रफल इतना दिया गया है, तो बी डी जी का क्षेत्रफल कितना होगा। तो सबसे पहले देखिए हमने एक त्रिभुज बना लिया इस तरीके से ए बी सी, ये हमने त्रिभुज बना लिया ए बी सी, ठीक है ना। केंद्र तो इसका यहीं पे होगा, ये मान लेते हैं माध्यिका है, माध्यिका क्या होती है, इसके मध्य बिंदु से खींच देते हैं शीर्ष से, इसके खींचेंगे शीर्ष से, इसके खींचेंगे शीर्ष से, ये आपका जी था, ये आपका क्या था, जी था।
ठीक है ना, ये आपका मान लेते हैं डी है, ये मान लेते हैं ई है, ये मान लेते हैं एफ है। तो दोस्तों यहाँ पर पूछा क्या गया, बीडीजी, बीडीजी कहाँ पर है, इसका पूछा गया है। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः त्रिभुजों को समान अनुपात में बांट देता है, इनका एरिया छह भागों में बढ़ जाता है, तो छठवां ही भाग इसका हो जाएगा, क्योंकि पूरे का दिया है तो इसका छठवां भाग क्या होगा, तो हम कहेंगे 432 में छः से भाग कर दीजिए, तो आप कहेंगे छः सत्ते बयालीस, छः दूनी बारह। सिंपल सवाल था, बहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर क्या होगा, दूसरा वाला आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा। आज हमने 25 प्रश्न किया है, जैसा भी सेशन लगा हो कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो देखने दोस्तों धन्यवाद।